हेलो दोस्तों, तो आज इस वीडियो में हम जानने वाले हैं पतंजलि का Diby Megha Vati। पतंजलि का ये Diby Megha Vati है, इसके बारे में बात करेंगे। जो मेरे स्क्रीन पे दिखाया गया है दोस्तों, ये आपका Diby Megha Vati है जो पतंजलि का प्रोडक्ट है। इसके बारे में पूरी जानकारी इस वीडियो में प्राप्त करेंगे और इसका क्या-क्या फ़ायदे हैं और क्या-क्या बेनिफिट है। विशेषकर जो Diby Megha Vati है हमारे शरीर के लिए, जैसे सिर दर्द में काम करता है, कमजोरी आपका हो गया, चिड़चिड़ापन हो गया, आपका नींद न आने की प्रॉब्लम में, सिर दर्द में इस वाटी का इस्तेमाल किया जाता है। तो विस्तार से हम जानेंगे Diby Megha Vati के बारे में इस वीडियो में और इसमें कौन-कौन सा आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों के मिश्रण से Diby Megha Vati को तैयार किया जाता है। तो आप लोग हमारा इस वीडियो में लास्ट तक बने रहें। और वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर हमारा वीडियो आज पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए कि आने वाला वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो आइए अब शुरू करते हैं वीडियो को। आइए हम जान लेते हैं पहले Diby Megha Vati में कौन-कौन सा आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों को मिश्रण से तैयार किया गया है। हम पहले जान लेते हैं कि इसमें कौन-कौन सा आयुर्वेदिक जड़ी बूटी डाली गई है। तो पहला जो इसमें डाली गई है आपका ब्राह्मी डाला गया है, शंख पुष्पी डाला गया है, आपका अश्वगंधा डाला गया है, जठमासी डाला गया है, आपका परवल पिष्टी डाला गया है, मोती पिष्टी डाला गया है एवं चांदी भस्म आदि बहुत सा आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों को मिलाकर Diby Megha Vati को तैयार किया जाता है, जो बना बनाया आपका पतंजलि का स्टोर में बहुत आसानी से मिल जाता है। वहां से लेके इस दवाई का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं अब इसका फ़ायदे के बारे में विस्तार से, इसका क्या-क्या फ़ायदे हैं और क्या-क्या बेनिफिट है। चलिए तो अब जानते हैं हम megha vati का मुख्य गुणधर्म के बारे में, इसका क्या-क्या फ़ायदे और क्या-क्या बेनिफिट के बारे में तो विस्तार से जान लेते हैं हम। तो आप लोग हमारा इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। यह वाटी आपका Diby Megha Vati हमारे शरीर के लिए काफ़ी फायदेमंद आयुर्वेदिक दवा है। इसका सेवन से स्मरण शक्ति की कमजोरी दूर होती है। सिर दर्द की समस्या में megha vati का इस्तेमाल करवाया जाता है। नींद न आने की समस्या, चिड़चिड़ापन आदि में लाभदायक है। आपका नींद न आने की समस्या में इस वाटी को इस्तेमाल कर सकते हैं। यह जो वाटी आपका दोस्तों Diby Megha Vati, ये आपका सपना अधिक आना, नकारात्मक विचारों के कारण डिप्रेशन, घबराहट आदि इसका सेवन से दूर होता है तथा आत्मविश्वास एवं उत्साह बढ़ता है। यह जो वाटी है आपका Diby Megha Vati, विद्यार्थियों भी इसे इस्तेमाल कर सकते हैं तथा मानसिक कार्य करने वाले के लिए ये एक अच्छी आयुर्वेदिक दवा है जो प्रतिदिन सेवन करने से योग वृद्धि होती है, संपूर्ति वर्धक है, एकदम उत्तम टॉनिक है दोस्तों।
megha vati बूढ़ों और बुजुर्गों के लिए भी जो भूलने की प्रॉब्लम रहता है, किसी भी पदार्थ का आदि को ही भूल जाना आदि में भी यह एक सफल एवं निरपद औषधि है। भूलने की समस्या में भी इस औषधि का इस्तेमाल करवा सकते हैं अपने डॉक्टर की सलाह से। तो आइए जानते हैं कुछ जो इसमें आयुर्वेदिक दवाई डाली गई है इसके फ़ायदे के बारे में। तो Diby Megha vati में जो आयुर्वेदिक दवाई डाली गई है, ब्राह्मी डाला गया है दोस्तों, जो ब्राह्मी हमारे दिमाग के लिए काफ़ी पावरफुल औषधि है, दिल और दिमाग को ताकत देती है। और जो इसमें शंख पुष्पी डाली गई है वो भी हमारे दिल और दिमाग को ताकत देने वाली आयुर्वेदिक दवा है। और इसमें अश्वगंधा डाली गई है, अश्वगंधा भी एक एंटीबायोटिक की तरह काम करती है, जो दर्द वगैरह में काम करती है दोस्तों। या आपका यौन समस्या में भी अश्वगंधा का इस्तेमाल करवाई जाती है। अश्वगंधा का इस्तेमाल से नींद अच्छी आती है, नींद न आने की प्रॉब्लम में अश्वगंधा भी काम करती है। तो इसमें बहुत सारे आयुर्वेदिक जड़ी बूटी डाली गई है, तो बहुत सारे के अलग अलग फ़ायदा, अलग अलग बेनिफिट है। तो आइए जान लेते हैं हम Diby Megha vati का सेवन विधि के बारे में, इसे किस प्रकार इस्तेमाल और किस प्रकार सेवन कर सकते हैं। तो आइए अब जानते हैं हम Diby Megha vati का सेवन विधि और मात्रा के बारे में, इसके कितने मात्रा में हम इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आइए हम विस्तार से जान लेते हैं तो इसका क्या खुराक है। तो इसे इस प्रकार आप लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। एक से दो गोली सुबह खाली पेट दूध या नाश्ते के बाद पानी से और खाना खाने के बाद पानी या दूध से इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और दोस्तों Diby Megha vati पाँच साल से कम उम्र के बच्चों को इस दवा की एक गोली आधी आधी दिन में दो बार दी जा सकती है। पाँच साल से अधिक उम्र वाले बच्चे के लिए एक खुराक दिन में दो बार एक गोली की मात्रा में दी जा सकती है। यह उम्र के हिसाब से या अपने डॉक्टर के सलाह से इस दवाई का खुराक लेनी चाहिए। जैसे डॉक्टर बताते हैं इस प्रकार इस दवाई का इस्तेमाल करना चाहिए, अपनी मर्जी से उपयोग नहीं करना चाहिए, क्योंकि दोस्तों उम्र के हिसाब से इसका खुराक ली जाती है। इसलिए अब लेने से पहले आप अपने डॉक्टर की सलाह एक बार ज़रूर लें। तो अब हमारा वीडियो लास्ट होता है। अगर हमारा वीडियो आप लोगों के पसंद आया होगा तो हमारा इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों। अगर कोई सवाल हो तो कमेंट ज़रूर करें। धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।